Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ टर्म टू में Computer Application का FULL SYLLABUS REVISION। देखो, एक ही वीडियो के अंदर आपके सभी चैप्टर्स कवर हो जाएंगे, आपका अच्छे से कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। तो एग्जाम से पहले एक बार आप लोगों को ये ध्यान से देखना है। आपको इसमें जैसे कि एच टी एम एल कोड के एग्जाम्पल, जितनी भी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो सब कुछ आपको पता लगेगा। तो आप लोगों को क्या करना है, ये सब अगर एग्जाम अच्छा करना है तो आप लोगों को एंड तक ज़रूर से देखना है। उसी के साथ में आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग सभी लोग अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर से शेयर कर देना जिनके भी Computer Application है, तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास में पहुंच सके टाइम से। इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि टाइम से पहुंच जाए तो बाद में पता लगेगा कि यार हम ऐसे रिवीजन कर सकते थे। इसलिए आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अपने दोस्तों के साथ में प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अब इसके बाद में बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा आएगा इंटरनेट बेसिक्स से। तो अब इंटरनेट बेसिक्स से सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन बन सकता है वो बन सकता है कि नेटवर्क क्या होता है। अब देखो, नेटवर्क वो होता है कि collection of two और more computers which are connected together to share information और रिसोर्सेज। तो यहाँ पर जब दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर एक दूसरे के साथ में कनेक्ट हो जाते हैं कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए या फिर कोई भी रिसोर्सेज शेयर करने के लिए, तो उसको कहा जाता है नेटवर्क। अब इसके बाद में आता है इंटरनेट। अब इंटरनेट क्या होता है? इंटरनेट एक वर्ल्ड वाइड सिस्टम होता है, world wide system of computers होता है जो कि यहाँ पर नेटवर्क के थ्रू कनेक्टेड होता है। और फिर इससे क्या होता है कि computer will be able to exchange information. तो यहाँ पर तो क्या हो पा रहा था, ये शेयर कर पा रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या हो सकता है कि वो एक्सचेंज कर सकते हैं। अब इंटरनेट की हेल्प से क्या होगा, जैसे कि अभी मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अब रिकॉर्ड करने के बाद में मैं इंटरनेट की हेल्प से क्या करूँगा, इंटरनेट के ऊपर मतलब कि इंटरनेट के थ्रू मैं यूट्यूब पर डालूंगा। अब यूट्यूब के ऊपर मैंने डाल दिया, अब उसके बाद में आप भी क्या करोगे, इंटरनेट से यूट्यूब को एक्सेस करोगे, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हो। तो ये काम होता है इंटरनेट का कि वो हम एक, जो हमारी इन्फॉर्मेशन है उसको एक्सचेंज कर सकते हैं। देन फिर इसके बाद में जो क्वेश्चन बन सकता है वन मार्क के अंदर, वो ये बन सकता है कि जो फर्स्ट इंटरनेट था वो कौन सा था और कब बना था। तो जो फर्स्ट इंटरनेट था वो 1969 में बना था, और जो ये था, ये था इसका नाम था एपरनेट, इसका नाम था A R P A N E T. और इसके अगर हम बात करें इसके फुल फॉर्म की, तो वो है यहाँ पर advance research project agency network. तो ये वाली डेफिनेशन में फुल फॉर्म जितनी भी अभी मैं बताऊंगा इनको नोट डाउन करते हुए चलना, क्योंकि फुल फॉर्म एग्जाम में पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है। अब इसके बाद में अगर बात करें यहाँ पर all the computers on the internet communicate with one another using TCP और आईपी के थ्रू ही एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। ये प्रोटोकॉल होता है जिसको फॉलो करते हैं। अब इसकी डेफिनेशन में एक बस एक फुल फॉर्म पूछूंगा आप लोगों से कि आईपी की फुल फॉर्म क्या होती है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कि आईपी की फुल फॉर्म क्या होती है। देखते हैं कितने बच्चों को याद है। अगर याद नहीं है, हर एक फॉर्म मेरे साथ में याद करते हुए चलो, सब कुछ याद होगा, बस आप लोग इसे ध्यान से सुनते जाइए। तो अगर जिसको पता है वो फुल फॉर्म कमेंट सेक्शन में बताइए, जिसको नहीं पता वो ध्यान से सुन लो। जो टीसीपी होता है उसकी तो फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और जो आईपी की फुल फॉर्म होती है वो होती है यहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन होती है, बहुत ही सिंपल सी इनकी वो होती है। तो अगर मान लिया जाए कि आपसे कह दिया जाए कि what do you mean by TCP, तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को क्या करना है, इसकी फुल फॉर्म लिखनी है। इसकी फुल फॉर्म लिखना आपको एग्जाम के अंदर कंपलसरी है, इससे टीचर के ऊपर इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा और आप लोगों का आंसर भी थोड़ा लेंथी लगेगा। तो अब इसको किस तरीके से लिखेंगे, यहाँ पर break messages into the smaller packets and also reassembles these into original message. तो जो टीसीपी का काम होता है, टीसीपी का काम ये होता है कि जो हमारा ओरिजिनल मैसेज है उसको ये छोटे-छोटे पार्ट्स के अंदर ब्रेक करके क्या करता है, आगे की तरफ सेंड करता है। जब ये इसको पार्ट्स में ब्रेक करता है तो इनको कहते हैं पैकेट्स। और फिर जब इसने ब्रेक कर दिया, वैसे तो है नहीं कि हम किसी चीज़ को तोड़ देंगे और फिर उसके बाद में वैसे ही अगर किसी के पास में चल जाएगी तो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो इसमें क्या करते हैं कि दोनों काम करते हैं। सबसे पहले तो क्या करेगा, उसको स्मॉलर पैकेट्स के अंदर तोड़ देगा। देन फिर उसके बाद में क्या करेगा कि उसी को ही वापस से जोड़ करके ओरिजिनल मैसेज की फॉर्म में उसको ट्रांसफर कर देगा। देन फिर इसके बाद आता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या होता है, यहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है कि एड्रेस ऑफ ईच पैकेट। ये यहाँ पर करता है कि यहाँ पर हाँ भैया सही एड्रेस के ऊपर तो जा रहा है। जिस तरीके से हमारी चिट्ठियाँ होती हैं, जैसे कि आप लोगों के घर पर कोई भी चिट्ठी आती होगी या फिर मेल आते हैं, या फिर आप तो ये मान लो कि आप जब कभी भी कोई भी सामान मंगवाते हो ऑनलाइन, आपने कोई भी मान लीजिए कि न्यू सा फ़ोन आपने ऑर्डर किया, तो वहाँ पर क्या होता है कि वो जो आपको पोस्ट देने के लिए आता है वो आप लोगों के एड्रेस के अकॉर्डिंग आता है कि गलत एड्रेस पर नहीं चल जाए। इसी तरीके से इन सभी का भी एड्रेस होता है, इसको जो कंट्रोल करता है वो करता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। देन फिर इसके बाद में आता है यूजेस ऑफ इंटरनेट। क्या होता है भैया, यूजेस ऑफ इंटरनेट होता है ई कॉमर्स में होता है, रिसर्च में होता है, एजुकेशन में होता है, ऑनलाइन पेमेंट में होता है, सोशल नेटवर्किंग साइट्स में होता है। सबसे ज़्यादा यूज़ इन्हीं सभी में होता है। अब इसके बारे में आप थोड़ा थोड़ा एक बार जरूर से देख लेना कि ई कॉमर्स में किस तरीके से यूज़ में लिया जाता है। जितने भी पेमेंट्स होते हैं अब सारे के सारे क्या होते हैं, ऑनलाइन होते हैं। अब जैसे अगर आपको अगर छोटा सा अगर आप लोगों को फाइव रुपीज़ का इरेजर भी लाना होता है, मैं एक बार शॉप पर गया था, मैं देख रहा था कि यार एक बच्चा आया और बच्चा तो क्या बड़ा ही था, टेंथ क्लास का था। उसने क्या करा कि उसको पाँच रुपये का इरेजर लेना था, उसने इरेजर लिया और वो यूपीआई से पेमेंट कर रहा है। तो इसी तरीके से आप इसको याद रख लेना कि यूपीआई पेमेंट या फिर ऑनलाइन पेमेंट जितनी भी होते हैं वो ई कॉमर्स में आते हैं, फिर रिसर्च के काम में आते हैं, एजुकेशन में भी आप लोगों के आ ही रहा है, ऑनलाइन पेमेंट्स में भी आता है और सोशल नेटवर्किंग साइट्स में भी काम में आता है। देन फिर इसके बाद में ई कॉमर्स में वो आएगा कि जैसे कि आप ऑनलाइन कोई भी परचेस करते हो वो सब कुछ आता है इसमें। अगर आप ऑनलाइन पे करते हैं तो वो भी ई कॉमर्स में आएगा। देन फिर इसके बाद में आता है कि एडवांटेज ऑफ इंटरनेट क्या होगा। एडवांटेज ऑफ इंटरनेट की अगर बात करें, सबसे पहले है कि यहाँ पर इजीली हम कम्युनिकेट कर पाते हैं हर किसी से। अगर आप मान लीजिए कि आप इंडिया में हैं तो इंडिया में बैठ करके आप लंदन या फिर यूएसए में डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं इंटरनेट की हेल्प से, ठीक है। बस आप लोगों के पास में इंटरनेट का एक्सेस होना चाहिए। फिर इसके बाद में सेकंड है कि publishing documents on internet save paper. ये सबसे बड़ी बात है कि अगर आपको कोई भी आर्टिकल लिखना है तो आप उस आर्टिकल को इंटरनेट पर पब्लिश कर दीजिए, ना कि आपको उसको न्यूज़पेपर में निकलवाने की जरूरत है। इंटरनेट पर पब्लिश कर दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि पेज बचेंगे। देन फिर इसके बाद में जो थर्ड पॉइंट आता है वो आता है कि यहाँ पर greater access to information which reduces the research time. तो अब ये रिसर्च में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन है वो इंटरनेट पर अवेलेबल है, तो अब उसको हर जगह पर जैसे कि बुक में जाने की जरूरत नहीं, सीधा गूगल खोलो, उसके ऊपर टाइप करो कि हाँ भैया हमें, जैसे कि आप लोगों ने टाइप करा कि computer application last minute revision, तो हमारी वीडियो आ गई। अब हमारी वीडियो आ गई तो हमारी वीडियो आ गई तो अब इसके ऊपर आप लोगों का लाइक करने का हक बनता है और उसके साथ में सब्सक्राइब करने का भी। तो दोनों काम करने हैं, सबसे पहले लाइक फिर उसके बाद में सब्सक्राइब, ठीक है।
अब ये छोटी सी स्वीट सी रिक्वेस्ट ही तो कर ही सकते हो ना यार, बहुत ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे बच्चे हो तो आप, आप बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट करते हो तो एक कमेंट भी कर देना, ठीक है। अब इसके बाद में ये आता है कि valuable resources for the companies. तो यहाँ पर वैल्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं, जैसे कि कंपनीज जो होती हैं वो अपने एड्स चलाती हैं। अब इसमें जैसे कि उनके प्रोडक्ट्स की भी वैल्यूज़ हो जाती है, उसी तरीके से आसानी से आप लोगों को भी वो पता लग जाता है कि हाँ भाई इस कंपनी ने नया प्रोडक्ट निकाला है, नया फ़ोन निकाला है, नया टैबलेट निकाला है, वो सब कुछ इस तरीके से होता है। अब इसके बाद में डिसएडवांटेज क्या होता है, सबसे पहला डिसएडवांटेज ये है कि यार साइबर फ्रॉड होता है। अब साइबर फ्रॉड में क्या होता है कि आप लोगों के जो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड्स की डिटेल्स कोई चुरा लेगा, आपकी जो फोटोज़ है आपने सोशल मीडिया पर डाल रखी है वो कोई चुरा लेगा, उसके गलत यूज़ में लेने लग जाते हैं, आपके अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं। तो ये सब किस चीज़ में आदमी होते हैं, साइबर फ्रॉड में। देन फिर इसके बाद में आता है कि major source of computer virus. तो कंप्यूटर वायरस जो है वो भी इंटरनेट के थ्रू ही आते हैं। अब बताओ कि अगर ये इंटरनेट एक बहुत बड़ा सा क्लाउड है, बहुत बड़ा सा, और एक हमारा छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा कंप्यूटर है, अब ये नन्हे से मुन्ने से इस कंप्यूटर को क्या पता कि बाहर की दुनिया में क्या है। अब इस दुनिया से, ये जो हमारी इंटरनेट वाली दुनिया, इस इंटरनेट वाली दुनिया से कनेक्ट होता है। अब कनेक्ट होने के बाद में ये ले आता है अपने पास में वायरस और फिर ये ख़राब होकर ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो अभी यही है इसका मेन सोर्स। तो ये इंटरनेट का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये भी है कि इससे कंप्यूटर वायरस आते हैं। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर difficulty to check the accuracy of information, और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी होती है अगर हमें कोई भी इन्फॉर्मेशन गिवन है कि क्या वो सही है या फिर गलत है, तो वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है उसमें। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि व्हाट इज़ मॉडेम. तो मॉडेम से डायरेक्टली डेफिनेशन आ जाएगी। तो सबसे पहले आपको बोलना है कि ये एक डिवाइस है जो कि मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर होती है। अब ये क्या होता है, ये एक कन्वर्ट करती है डिजिटल को एनालॉग में और एनालॉग को डिजिटल में, दोनों काम करती है। वाइस वर्सा का मतलब होता है कि इसका उल्टा, डिजिटल से एनालॉग में कर रही है तो फिर इसका काम होता है कि एनालॉग को डिजिटल में भी कन्वर्ट करेगी। अब इसके बाद में आता है वाईफाई। अब वाईफाई की फुल फॉर्म आप लोगों को याद होनी चाहिए, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को याद नहीं है, तो वो है यहाँ पर वायरलेस फिडेलिटी। देन फिर इसके बाद में wireless network technology that utilises radio frequency to transfer data. अब ये वाईफाई क्या करता है कि रेडियो फ्रिक्वेंसीज होती है उसके थ्रू ट्रांसफर करता है डेटा को, लेकिन इसकी लिमिटेशन ये है कि एक लिमिटेड एरिया को करेगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपका घर है तो आपके घर घर में जितना भी डिवाइसेज हैं वो सब कनेक्ट हो सकते हैं, लेकिन घर के बाहर में जितनी भी रेंज होगी इसकी दस फीट बीस फीट उसके बाहर ये नहीं कर पाएगा। तो ये एक शॉर्ट डिस्टेंस के लिए होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसीज को काम में लेता है। देन फिर इसके बाद में जो आता है वो आता है एल टी ई। अब देखो एल टी ई क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने मोबाइल में देखा होगा कि वहाँ पर लिखा आता है वी ओ एल टी ई। तो यहाँ पर ये जो एल टी ई है, एल टी ई यहाँ पर बताता है कि ये है कि लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन। अब इसका मतलब ये होता है कि एल टी होता है कि high speed wireless broadband technology. अब इसके थ्रू क्या होता है, जैसे कि ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी होती है वायरलेस होती है। अब जैसे कि ब्रॉडबैंड में क्या होता था कि पहले क्या होता था कि टेलीफोन पर बात करते थे, टेलीफोन एक ही जगह पर रखा रहता था, जैसे कि टेबल है तो इस पर रखा रहेगा, यहाँ पर ही आपको आकर के बात करनी होगी। लेकिन अब क्या है कि एल टी के थ्रू हम क्या कर सकते हैं कि आसानी से अगर हम रोमिंग भी कर रहे हैं, मतलब कि घूम रहे हैं, तो भी हमारे पास में कॉल आ सकता है, हम कॉल रिसीव कर सकते हैं। तो वो काम होता है यहाँ पर एल टी ई का, वायरलेस ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी है ये। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर आता है कि design to support the roaming internet access by the cellphone. तो यहाँ पर इसका काम था ही कि है ना, रोमिंग अगर हम घूम रहे हैं तो भी हम इंटरनेट को एक्सेस कर पाएँ। इसीलिए जो रोमिंग इंटरनेट होता है उसकी जो कॉस्ट होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जो घर पे वाईफाई होता है। हम जो घर पे वाईफाई लगवाते हैं उसकी कॉस्ट बहुत ही कम होती है आप उसमें अनलिमिटेड डेटा भी काम में ले सकते हैं। अब वो इसलिए होता है क्योंकि वाईफाई जो होते हैं वो एक स्पेसिफिक एरिया में, छोटे से एरिया में होता है, तो इसीलिए क्या होता है कि उसकी कॉस्ट कम कर दी जाती है। और जो हमारे रोमिंग इंटरनेट होते हैं, जैसे कि पैकेज होते हैं one point five G B, two G B, वो सब महंगे होते हैं। देन फिर इसके बाद में आता है वेब पेज। क्या होते हैं भैया? अब वेब पेज वो होता है कि बैकबोन होती है वर्ल्ड वाइड वेब की, डब्ल्यू डब्ल्यू की ये बैकबोन होती है। अब ये मेडअप होती है, ये फाइल और डॉक्यूमेंट से मिला करके इसको बनाया जाता है। अब उसके बाद में जब इनका कॉम्बिनेशन होता है, जो वेब पेज अगर बहुत सारे वेब पेज को मिला दें तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, वो बन जाएगी वेबसाइट। वेबसाइट क्या होती है? Group of related web page that follow the same theme and connected together with the hyperlink. अब हाइपर लिंक का मतलब ये होता है कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका ये एक वेब पेज ओपन हो रखा है, देखिए इस तरीके से एक वेब पेज ओपन हो रखा है, इसमें लिखा हुआ है कि क्लिक here. तो अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप नए पेज की तरफ डायरेक्ट हो जाएंगे। तो यही इसी जो लिंक है, ये वाले लिंक है, इसी को यहाँ पर हाइपर लिंक कहते हैं। अभी इसके बारे में भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, पर अभी तो बस इतना से जान लो कि जो भी लिंक होता है, जैसे कि जो हाईलाइट हो रखा होता है फिर कोई भी बैकग्राउंड कलर से, तो उसको क्या बोलते हैं, वहाँ पर हाइपर लिंक बोलते हैं। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है वेब ब्राउजर। अब वेब ब्राउजर को सिंपल सी भाषा के अंदर समझो कि क्रोम है ना, तो क्रोम में क्या होता है कि क्रोम में आप लोग क्या करते हो, आसानी से खोलते हो और आप कोई भी वेबसाइट के ऊपर एक्सेस कर लेते हो। तो इसी तरीके से वेब ब्राउजर क्या एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है that is use to revive and display the some content on W world wide web dot com. तो यहाँ पर आप इसकी डब्ल्यू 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 है ट्रिपल डब्ल्यू, अब मैं देखो इसको world wide web dot com नहीं बोलूँगा मैं, आप अब समझ जाना इसको, ठीक है। अब इसके बाद में नेक्स्ट जो आता है वो आता है कि यहाँ पर वेब क्लाइंट क्या होता है। अब वेब क्लाइंट वो होता है कि special program designed as a user interface through which messages are sent to web server. ये एक प्रोग्राम होता है जिसके थ्रू क्या होता है कि यूजर के जो है इंटरफेस होता है, मैसेज जो होते हैं वो वेब सर्वर को ट्रांसफर किए जाते हैं। देन फिर इसके बाद में वेब सर्वर क्या होता है भैया? वेब सर्वर वो कंप्यूटर प्रोग्राम होता है that server H T M L pages और files from the web client. Every web browsers are connected to internet in associate with the unique address. तो सिंपल सा आपको तो बस इसमें इतनी सी बात याद रखनी कि वेब जो सर्वर होता है वो एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो कि क्या करता है कि जो एच टी एम एल पेजेस होते हैं, फाइल होती हैं, उनको वेब क्लाइंट से वहाँ पर जोड़ने का काम करता है, इंटरनेट से कनेक्ट करने का काम करता है और इसका एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर ये काट दिया, कोई काम किया है नहीं, आता काम करते हैं बताओ। अब इसके बाद में आता है वेब एड्रेस। अब वेब एड्रेस क्या होता है? वेब एड्रेस मतलब इसके लिए आप यूआरएल भी बोल सकते हो। ये क्या होता है कि यूनिक रिसोर्स लोकेटर। अब इसके इसका मतलब क्या होगा, क्या काम आता है, ये देखो ध्यान से सुनो मेरी बात। अब यूनिक ये रिसोर्स लोकेटर का मतलब ये हो गया कि जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मान लो कि ये ऐसा नहीं होता, यूनिक नहीं होता, आप लिखते हैं अमेजॉन और अगर मान लो कि खुल जाता जोमेटो, और जब आप लिखते जोमेटो तो फिर वहाँ पर खुल जाता यूट्यूब, और जब आप लिखते यूट्यूब तो वहाँ पर खुल जाता, फिर उसके बाद में मान लीजिए कि आ, कोई सी वेबसाइट और खोल देते हैं, नेटफ्लिक्स खुल जाता है, ठीक है, इस तरीके से। तो अब ये क्या होता है कि इनके अंदर यूनिकनेस नहीं रहती, तो हम काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि भैया नेटफ्लिक्स पर जाना है तो मैं नेटफ्लिक्स लिखूँ, अमेजॉन लिखूँ, जोमेटो लिखूँ, क्या लिखूँ, ये सब कुछ आपस में बहुत ही तरीके से अलग अलग हो जाते हैं। जैसे कि हमारे घर का यूनिक एड्रेस होता है, इसी तरीके से हर एक जो पेज होता है उसका यूनिक एड्रेस होता है, उसी को यहाँ पर क्या कहा जाता है, यूआरएल कहा जाता है। जैसे कि each web page has the address describing where it can be found and this address is called web address. जिस तरीके से हमारे लोकेलिटी का एड्रेस होता है उसी तरीके से ये भी वेब एड्रेस होता है। फिर इसके बाद में ईमेल एड्रेस क्या होता है भैया, ईमेल जो होता है वो होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। अब ईमेल बहुत तरीके की होती है, आप लोग तो बस एक तरीके की जीमेल ही जानते हो, आप लोगों को ये भी नहीं पता कि जैसे कि बिंग भी ब्राउजर होता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर भी होता है, इनकी अलग अलग मेल्स होते हैं, जैसे कि at the rate Bing dot com हो गया, at the rate Yahoo dot com हो गया, at the rate out Gmail हो गया, आउटलुक हो गया, इस तरीके से बहुत सारी मेल्स होती हैं। जीमेल एक होती है और मेल्स बहुत सारी होती हैं। अब इसमें ये क्या होता है, ये एक paperless method of sending messages, notes, pictures, even sound files from one place to another place using a internet as a medium. तो इसके थ्रू क्या कर सकते हैं हम, जो हमारे पास में कोई भी इंफॉर्मेशन हो, फिर वो चाहे से साउंड हो, वीडियो हो, पिक्चर्स हो, नोट्स हो, हम उसको आसानी से क्या कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं इंटरनेट को एज ए मीडियम मान करके। अब इसके कुछ एडवांटेज भी हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। सभी के एडवांटेज और डिसएडवांटेज जरूर से याद होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम के अंदर वो हो सकता है कि टू मार्क्स में आपसे डिसएडवांटेज पूछ ले या फिर टू मार्क्स में आपसे एडवांटेज पूछ ले, तो दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद में इसका एडवांटेज क्या है, सबसे पहले कि ये speed up the work flow को स्पीड अप करता है। देन फिर इसका आपने save paper and printing cost को सेव करता है। Files and images can be attach to an email, तो ईमेल के अंदर हम फाइल और इमेज अटैच कर सकते हैं, सबसे बढ़िया बात है। देन फिर इसके बाद में multiple copies of email can be send to a group of peoples at a one time, एक बार में हम कितने भी लोगों को मेल सेंड कर सकते हैं। देन फिर इसके बाद आता है कि डिसएडवांटेज क्या है भैया, इसके डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पे इसमें वायरस जा सकता है। अब ये वायरस ऐसी बीमारी है, अभी अभी एक वायरस ने तो आप लोगों की बैंड बजाई थी, <laughs> वो कौन सा वायरस था, वो था कोविड। कोविड ने सबकी बैंड बजाई थी, जिसमें कि जो अभी वाला बैच है इसकी बहुत ही तगड़े वाली बैंड बजाई थी। इनके साथ में ही टर्म वन टर्म टू हुआ, फिर इसके साथ में ही इनके साथ में मतलब क्लासेस भी नहीं हुई और पेपर भी ले लिए, ऑफलाइन पेपर लिए, सब कुछ मतलब बैंड ऐसी बजाई है। और जो इनके नेक्स्ट वाले जो जूनियर्स हैं उनके साथ में बहुत अच्छा किया, उनके बस एक ही पेपर होगा, फाइनल पेपर होगा और कोई चिंता वाली बात नहीं है, आराम से लास्ट में पढ़ लेंगे, अच्छे नंबर आ जाएंगे। लेकिन आप लोग को दो बार पढ़ना पड़ा, तो जो वायरस होते हैं ना बहुत तगड़ी बैंड बजाते हैं। तो आप लोगों के बैच को एक एक्सपेरिमेंटल बैच भी कहा जा रहा है, ठीक है। अब इसके बाद में जो है कि यहाँ पर limited size of data files can be sent. और फिर इसके बाद में आता है कि यहाँ पर hasty medium to convert emotions. तो यहाँ पर हेस्टी मीडियम होता है जिससे कि इमोशंस का कन्वर्जन होता है, मतलब कि इमोशंस को कन्वर्जन करने के लिए बात होती है, बस रट लो इसको, ज़्यादा समझ जा करो मत, ठीक है। फिर इसके बाद में आता है कि ई लर्निंग क्या होता है भैया। ई लर्निंग का मतलब ये होता है कि इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग। अब इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग के मतलब से क्या है कि जैसे कि आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस यूज में लेकर के तो वीडियो देख रहे हो, अब ये जो वीडियो देख रहे हो इसको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हो तो उसको ई लर्निंग बोल सकते हो। अगर आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के थ्रू अगर मान लो कि आप बंदूक चला रहे हो, ठीक है, मैं बोल देता हूँ कि आप गन से फायरिंग कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, ई फायरिंग कर रहे हो। और अगर आप मान लो कि कोई भी पेमेंट अपने फ़ोन के थ्रू कर रहे हो तो वो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट कर रहे हो, तो वो क्या कर रहे हो आप लोग एक तरीके से वो ई पेमेंट कर रहे हो, ठीक है। बस ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक, उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो जाती है। अब इसका मतलब क्या होता है ई लर्निंग का इलेक्ट्रॉनिक मोड ऑफ डिलीवर, मतलब कि डिलीवरिंग लर्निंग, ट्रेनिंग और एजुकेशन प्रोग्राम। तो इस तरीके से ये काम होता है कि अभी मैं जैसे कि आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि अभी आप लोगों को मोबाइल से प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो मोबाइल क्या है कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और आपके पास में भी मोबाइल है जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अब होने को तो मेरे पास में अभी मैंने आप लोगों को बताया भी था कि मैंने आईपैड परचेज किया था कि यार बच्चों को अच्छी क्वालिटी के नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा। अब आईपैड तो मैंने ले लिया बहुत पहले, लेकिन उसकी जो पेंसिल है ना वो मिल नहीं पा रही। मैं अब क्या करूँ उसका। अगर आईपैड होता तो मेरे को ऐसे लिखने की भी ज़रूरत नहीं थी, आप लोगों को भी अच्छे से समझ आता, पर कोई बात नहीं, अब आगे आएगा जब कभी भी अवेलेबल होगी, जब मैं आप लोगों के लिए ज़रूर से करूँगा वो, ठीक है। अब इसके बाद में आता है एडवांटेज ऑफ ई लर्निंग। तो सबसे पहला एडवांटेज ये है कि यहाँ पर class work can be scheduled around a family. तो मतलब कि फैमिली टाइम में या फिर ऑफिस टाइम में आप आसानी से शेड्यूल कर सकते हो। मन करे तो मतलब कि अभी कोई सुबह सुबह पाँच बजे वाली वीडियो आती है तो कोई सुबह पाँच बजे देखता है और कोई दस बजे देखता है, और फिर उसके बाद में कोई और भी आलसी होता है, वो बोलता है यार शाम को देखूँगा भैया, अभी अभी नहीं यार, अभी तो मैं तो शॉर्ट्स देखूँगा, मेरा थोड़ा टाइम अभी ज़्यादा है ना, मेरे पास में पेपर अभी थोड़ी है, बाद में मेरे पास में बहुत टाइम है, मैं बाद में करूँगा। तो यहाँ पर इसकी फ्लेक्सिबिलिटी है कि टाइम फ्लेक्सिबल होता है। सेकंड ये है कि यहाँ पर ट्रेवल का टाइम बहुत कम हो जाता है और ट्रेवल कॉस्ट एकदम से ज़ीरो के बराबर होती है। अगर यही तुम आकर के चार घंटे आते बस में बैठ के और करीब करीब चार सौ रुपये दे करके आते क्लास करने, तो तुम बहुत ध्यान से सुनते। लेकिन अब क्या है कि अब तो घर पर बैठे हैं आराम से मस्त ऑनलाइन देख रहे हैं और कोई ज़्यादा ट्रेवल कॉस्ट वगैरह कुछ भी नहीं है। तो ये आप लोगों के टाइम की कॉस्ट है इस टाइम पर, ठीक है। तो टाइम बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल है। फिर इसका बाद में क्या होता है कि यहाँ पर can access anywhere any time, आप कहीं से भी कभी भी कैसे भी एक्सेस कर सकते हो। फिर उसके बाद में डिसएडवांटेज क्या है, सबसे पहला डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पर रूटीन नहीं रहता, रूटीन नहीं रहता कि क्लास जो स्टूडेंट है उनका कोई भी रूटीन नहीं रहता, वो सुबह कर रहे हैं, शाम को कर रहे हैं, रात में कर रहे हैं, कोई रूटीन नहीं है। सेकंड है कि यहाँ पर student not feel isolated from students and teacher. जैसे कि क्लासरूम में क्या होता था कि हमारे आसपास के चालीस पचास दोस्त होते थे पूरी क्लास में, उसमें से दस हमारे जिगरी यार होते थे, दो से तीन हमारे दुश्मन होते थे जिनको कि देखना भी हम पसंद नहीं करते थे, और कुछ और लोग होते थे जो कि समझ गए हो, ठीक है। अब उसके बाद में क्या होता है कि यहाँ पर ये जो होता था ये आइसोलेटेड इन्वायरमेंट होता था, और उसके साथ में एक गुरुजी होते थे जो कि हमारी बैंड बजाते थे, खूब मारते थे, खूब गाली वगैरह बहुत कुछ करते थे, कि इतना डांटते थे, बहुत कुछ करते थे। मतलब गाली से मतलब ये नहीं है कि ऐसे गाली निकालते थे, गाली से मतलब ये है कि खूब ज़्यादा डांट मारते थे, ठीक है। अब तुम गलत मत ले लेना गाली को। अब इसके बाद में आप आते हैं instructor, instructor not be available at any time. अब जैसे कि मैंने वीडियो डाल दी, अब मैं तो अवेलेबल रहूँगा ही नहीं, क्योंकि इतने सारे बच्चों कमेंट करने लग जाते तो लाइन लग जाती है, मैं किस किस को रिप्लाई दूँ, फिर भी मैं बहुत सारों को देता हूँ। तो अगर आप लोगों को रिप्लाई चाहिए तो आप लोग कमेंट करना। अब इसके बाद में आती है मोबाइल टेक्नोलॉजीज। अब मोबाइल टेक्नोलॉजी के अंदर सबसे पहले आती है वो आती है थ्री जी। अब थ्री जी क्या है, थर्ड जनरेशन है। अब थर्ड जनरेशन से मतलब ये है कि यहाँ पर three G telecommunication network support services that provides the information rate at least two hundred K B P S. इसको जरूर से मेंशन करना, अगर डिफ्रेंशिएट आ सकता है ये वाला क्वेश्चन जरूर से देख लेना कि differentiate between three G and four G technology, तो ये आपको जरूर से याद रखना है। फिर उसका हमने आप आता है कि add multimedia facility that allowed video, audio and graphic applications के लिए भी यहाँ पर अलाउड करा जाता है यहाँ पर मल्टीमीडिया फैसिलिटी।
एंड फिर इसके बाद आता है यहाँ पर फोर्थ जनरेशन। फोर्थ जनरेशन में क्या होता है भैया, ये अगले वाली है, थ्री जी के आगे वाली है। अब इसमें क्या होता है, इसमें स्पीड बहुत ही तगड़ी हो जाती है, हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड आती है अगर आप मोबाइल से देखते हैं। अगर आप घर पे आप ब्रॉडबैंड है तो वहाँ पर वन जी बी पी एस की स्टेशनरी में आती है। और जब इनके पिताजी आएंगे उनकी जो स्पीड आएगी वो आएगी मतलब कि हंड्रेड जी बी पी एस से तो नीचे आने ही नहीं वाली, तो ये स्पीड रहने वाली है, ठीक है। अब इसके बाद में जैसे कि अगर बात करें यहाँ पर जो सक्सेसर है थ्री जी का, वो four G system provides a mobile ultra, ये याद रखना कि ultra broadband internet access, ultra broadband internet access provide करवाता है। Then फिर इसके बाद में हमारे पास में नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि एस एम एस। अब देखिए एस एम एस क्या होता है, एस एम एस की फुल फॉर्म होती है शॉर्ट मैसेज सर्विस। अब एस एम एस क्या होता है, जैसे कि आप लोग अगर कोई भी ओ टी पी वगैरह आता है तो वो जो आता है उसी को ही एस एम एस कहते हैं। अब ये कितने कैरेक्टर का हो सकता है, अब ये होता है वन सिक्सटी कैरेक्टर का, इसकी मैक्सिमम लिमिट होती है, शॉर्ट मैसेज ही जा सकते हैं इसे, और आप लोगों को अगर लॉन्ग करना है तो उसके लिए आपको मेल करना पड़ेगा। अब तो हम लोग एसएमएस तो काम में नहीं लेते, हम तो व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम ये सब काम में लेते हैं, ये तो क्या चीज़ है पता ही नहीं है। फिर इसके बाद में एम एम एस भी होता है। पहले के टाइम में करीब करीब टू थाउजेंड के टाइम में ये काम में लिया जाता था कि कोई भी आपको अगर मल्टीमीडिया फोटो या फिर कुछ भी अपने फ्रेंड को सेंड करना है तो वहाँ पर आपको मल्टीमीडिया के थ्रू आपको भेजना होता था कि यहाँ से यूज़र मल्टीमीडिया मैसेज सेंड कर सकता था। अब इसके बाद में आता है एच टी एम एल। तो देखो एच टी एम एल के अंदर मैं जितनी भी डेफिनेशन बताऊंगा, डेफिनेशन तो याद रखनी है, साथ में उनके सिंटेक्स जरूर से याद रखना। अगर मान लो कि कह दिया जाए कि टेबल टैग क्या होता है, तो टेबल टैग को एक्सप्लेन करना है, फिर उसके बाद में उसके सिंटेक्स जरूर से लिखना है। तो देखो हम इसके अंदर हर एक चीज़ को करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि सेल क्या होता है। भैया सेल होता है इंटरसेक्शन ऑफ रो और कॉलम। जिस तरीके से कि यहाँ पर ये हो गया, ये इस तरीके से हो गए, और इसके बाद में ये जो इंटरसेक्शन से ये वाला जो है इसको ही यहाँ पे सेल कहा जाता है। Then फिर इसके बाद में अगर बात करें टेबल टैग की, टेबल टैग क्या होता है कि use to insert a table in a web page. अगर बोल दिया जाए कि रो क्या होता है कि use to insert a define row in a web page. तो सिंपल सी बात है, इनको एक बार में पढ़ लेते हैं ना, याद हो जाता है, इनके नाम से हमें याद हो जाता है, पर इनके सिंटेक्स याद होने चाहिए। सिंटेक्स बड़ा सिंपल है कि आप लोगों को इस तरीके से लिखना है, hash tag T A B L E, ये देखो कैपिटल में लिखना है, मैंने स्मॉल में लिख रखा है, और इसके अंदर ये फर्स्ट टैग रहेगा, इसमें ये फर्स्ट टैग होता है इसका, ठीक है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट जो आता है वो आता है हमारे पास में रो टैग। अब रो टैग के अंदर क्या होता है कि डिफाइन करा जाता है, टी आर से ओपन होता है, टी आर से क्लोज होता है, use to define table rows. तो टेबल रोज को डिफाइन करने के लिए काम में लिया जाता है। फर्स्ट रो जो होती है उसको कहते हैं हेडर, लास्ट रो को कहते हैं फूटर, और जो बीच वाली होती है उनको क्या कहते हैं, पहला और लास्ट तो बता दिया, बीच वालों को क्या कहते हैं ये बताओ आप लोग, ठीक है। अब इसके बाद में थर्ड वाला है कि यहाँ पर सेल टैग क्या होता है भैया, सेल टैग को हम डिनोट करते हैं टी डी से, टी डी से ओपन करते हैं, टी डी से क्लोज करते हैं, या फिर आप टी एच से भी कर सकते हैं इसे। It is use to define data cell, मतलब कि करंट सेल की जो सिचुएशन है उसके अंदर डेटा कौन से डालना है वो सब करने में काम में आता है। ये हेडर ऑफ टेबल होता है। Then फिर इसके बाद में अगर ये जो टैग होते हैं, मतलब कि जो हमारे सेल टैग होता है, इसमें क्या होता है कि डेटा स्टोर करा जा सकता है, डेटा कंटेनर्स ऑफ टेबल होते हैं ये। फिर इसके बाद में गिवन है हमें डेटा, जिसके अंदर की क्या है कि सबसे पहले इसमें याद रखना, अभी आप लोगों को बताता हूँ कि एग्जाम में गलती नहीं होगी अगर आप H T M L code लिख रहे हो। इसको इस तरीके से लिखना, देखो इस तरीके से।
जैसे कि सबसे पहले एच टी एम एल लिखा, फिर उसके बाद में हेड लिखेंगे, फिर उसके बाद में टाइटल लिखेंगे, फिर टाइटल को क्लोज कर दिया, हेड को भी क्लोज कर दिया, फिर बॉडी को ओपन करा, फिर टेबल को ओपन करा। तो इससे क्या होगा कि जब हम इसे क्लोज करेंगे तो यार देख सकते हैं कि हाँ भैया इधर आ गए तो मतलब हम सही चल रहे हैं, टेबल में भी यहाँ पर आ गए तो सही चल रहे हैं। अदरवाइज अगर हम आ गया फिर पीछे हो जाते तो ये पता लगेगा कि हाँ यार हमने कोई एलिमेंट बंद कर दिया, बंद करना भूल गया। और टीचर भी यही करेगा कि वो देखेगा कौन से कौन से लिए, एच टी एम एल लिया है, चलो ठीक है एच टी एम एल है, एच टी एम एल को क्लोज कराए, हाँ कराए, बॉडी को क्लोज कराए, इसको क्लोज कराए, हाँ इसको पूरे नंबर दे दो, तीन में से तीन दे दो, अच्छा बच्चा है और ये कहाँ से पढ़ के आए उसको पूरे पूरे नंबर दे दो, इसको पच्चीस में पच्चीस दे दो, बहुत बढ़िया नॉलेज है इसको, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पे जैसे कि इसमें बताता हूँ आप लोगों को, बहुत बातें हो गई यार। अब इसमें जैसे कि कैप्शन, कैप्शन में क्या डालेंगे, नेम ऑफ स्टूडेंट, फिर इसके बाद में सबसे पहले हमने रो वन है, अब रो वन के अंदर जो हमारा सेल है उसके अंदर लिख दिया सुनीता, फिर सेकंड वाले के अंदर लिख दिया अंकित, फिर इसके बाद में नई ये वाली रो, एक रो के अंदर यही एंट्री आएंगी, दो सेल हैं दोनों सेल की एंट्री लिख दी। फिर इसके बाद में नई रो स्टार्ट होती है जिसके अंदर की जो सेल है उसके अंदर एक नाम लिख दिया राहुल, फिर इसको क्लोज कर दिया, फिर उसके बाद में रो एलिमेंट को क्लोज कर दिया, फिर इसके बाद में टेबल को क्लोज कर दिया, फिर बॉडी को क्लोज कर दिया, फिर एच टी एम एल को क्लोज कर दिया, और ऐसे क्लोज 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 करते हुए आपके पूरा टेंथ भी क्लोज हो जाएगी। अब बस ये लास्ट पेपर है, इसको अच्छे से देख करके आना, ठीक है। अब इसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट सिंटेक्स है जो कि आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे पहला ये है कि अलाइन क्या होता है, अलाइन किस तरीके से करेंगे, तो अलाइन के लिए क्या करना है, कोई सा भी एलिमेंट जैसे कि हाइट हो गया, बीज बैकग्राउंड कलर हो गया, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा टेबल अलाइन, इसमें जैसे कि लेफ्ट करना है, राइट करना है, सेंटर करना है, तीनों में से कोई सा भी लिख देना है, यहाँ पर सेमी कॉलन लगा के और फिर ऐसे बंद कर देना, ठीक है। इसी तरीके से हाइट की बात करें, कितने पिक्सल्स की अगर एग्जाम में कहा जाए कि तीन सौ पिक्सल्स की हाइट चाहिए तो आपको तीन सौ लिख देना है, table height is equal to three hundred. Then फिर इसके बाद में इसी तरीके से आपको करना है। अब इसके बाद में टी आर और टी डी के लिए भी इसी तरीके से लगेंगे, अलाइन लगा करके लेफ्ट राइट सेंटर आपको जो भी करना है वो कर दीजिएगा, ये याद रख लेना। अब इसके बाद में आता है वी अलाइन। अब वी अलाइन का मतलब क्या होता है कि वर्टिकल अलाइनमेंट जो होता है उसको वी अलाइन कहा जाता है। अब इसमें बात करें टी आर वी अलाइन की, तो ये होता है यहाँ पर टॉप बॉटम और मिडल, तीन तरीके के होते हैं, जो भी आपको करना है वो आप कर लीजिएगा। अब इसके बाद में आता है लिंक और C S S in H T M L. तो अब इसमें जो सबसे पहले होता है लिंक क्या होता है भैया, लिंक एक की फीचर होता है एच टी एम एल का, its ability to link text और an image of another document और विद इन अ डॉक्यूमेंट। तो इसका मतलब समझो ध्यान से कि जैसे कि आप अभी जाओ गूगल के ऊपर खोलो, गूगल के ऊपर क्या मिलेगी आप लोगों को, एक इमेज मिलेगी। अब उस इमेज के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो आप उससे नए लिंक के ऊपर चल जाओगे, तो वो क्या होता है, उसी को ही लिंक कहना कहते हैं। किसी चीज़ को किसी चीज़ से लिंक करना, मतलब कि किसी चीज़ को किसी चीज़ से दो जोड़ना, उसी को ही लिंक कहा जाता है और इस प्रोसेस को लिंकिंग कहते हैं। अब इसके बाद में आता है कि if you are on a web page and see the coloured और an underline text is an the hyperlink. तो अब इसमें एक और लिंक होता है, वो होता है हाइपरलिंक। अब हाइपरलिंक क्या होता है, हाइपरलिंक एक ऐसा बवाल होता है जिस बवाल में क्या होता है कि जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि गूगल खोलेंगे तो गूगल के अंदर आता है कि क्लिक here, तो वो जो लिखा हुआ होता है, अभी भी मैंने आपको बताया था कि क्लिक here, तो वहाँ पर ये जो लिंक होता है इसको ही हाइपर लिंक कहते हैं। अब इसको कैसे इंसर्ट करते हैं वो सब आपको बताऊंगा। ये ऑब्जेक्टिव क्या होता है लिंकिंग का, सबसे पहला ये होता है कि to add more pages on a website. Simple सी बात है कि ज़्यादा अगर पेज ऐड करने हैं तो उसी के थ्रू ही करेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर यूजिंग जैसे कि एंकर्स को यहाँ पर सेव टाइम करने के लिए, फिर इसके बाद में जो हमारे indirect users to and the web page के ऊपर ले जाने के लिए ये काम में लिया जाता है। देन फिर इसका अपना एक्सटर्नल लिंकिंग, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर भी पढ़ लेना एक बार, मैंने लिखा है तो पढ़ना आप लोगों का ज़रूरी है। अब इसके बाद में आता है कि एच आर ई एफ, इस एट्रीब्यूट की फुल फॉर्म क्या होती है, वो होती है हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस। अब इसके बाद में ये क्या काम में आता है, ये काम में आता है कि use to specify the U R L of the target document. तो यहाँ पर उस डॉक्यूमेंट्स के जो आ, मतलब कि जो हम डॉक्यूमेंट टारगेट कर रहे हैं उसके यू आर एल को स्पेसिफाई करने के काम में आता है। और जो इसका किस तरीके से लिखते हैं, जैसे कि आपको लिखना है A H R E F, फिर इसके बाद में आपको उसको लिंक का इंसर्ट कर देना, जैसे कि आप W W Google dot com है इसको इंसर्ट कर दिया। फिर उसके बाद में आप क्या दिखाना चाहते हो, क्लिक लिखेंगे। अब क्लिक के ऊपर क्या होगा कि जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लिक के ऊपर क्लिक करने से, क्लिक के ऊपर क्लिक करने से गूगल खुल जाएगा, गूगल के ऊपर क्लिक करने से कुछ और खुल जाएगा, click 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 click, ये पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। तो आपको तो बस इतनी सी बात याद रखनी है कि इसके अंदर एच आर ई एफ करके हम कोई भी लिंक इंसर्ट कर सकते हैं। अब कोई भी लिंक इंसर्ट कर दिया, फिर उसके बाद में वो किस में दिखना चाहिए, जैसे कि क्लिक में दिखना चाहिए तो क्लिक के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये वाला लिंक खुल जाएगा, क्लिक के ऊपर क्लिक करने से ये वाला लिंक खुल जाएगा। अब इसके बाद में ऑडियो एलिमेंट्स को किस तरीके से इंसर्ट करना है, ये वाला पूरा पूरा ध्यान से इसको रट लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कुछ भी कर लो, इसको घोट करके पी जाओ, मतलब ये याद हो जाना चाहिए। ये मेरा आदेश है कि आप लोगों को ये याद होना चाहिए, ऑडियो और वीडियो वाले दोनों के दोनों याद होनी चाहिए। और फिर उसके साथ में यहाँ पर हमारा समाप्त होता है। और अपने दोस्तों को साथ में शेयर ज़रूर से कर देना, लाइक कर देना। और आप लोगों का Sample Paper है ना वो भी अपलोडेड है, वो भी देखना एक बार, दो Sample Paper अपलोड कर रखे हैं, दोनों के दोनों एक बार देख लेना। और मिलते हैं आप लोग इस नेक्स्ट वीडियो के अंदर। पेपर को अच्छे से करके आना, पेपर को आप फोड़ देना, आग लगा देना, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।